दोस्तों नमस्कार, मैं हूं जय और आप देख रहे हैं Jay's The News। Maharashtra में प्रधानमंत्री मोदी को लेकर एक बार फिर से पूरी तरह से भूचाल मचा हुआ है और इसके पीछे का एक बहुत बड़ा रीज़न है। आप सबको पता होगा महाराष्ट्र में पिछले काफ़ी टाइम से जो शिवसेना, एनसीपी और कांग्रेस हैं वो लगातार बीजेपी के ऊपर निशाना साध रही हैं और बीजेपी के जो बड़े पॉलिटिशियन हैं वो इन तीनों पार्टियों के ऊपर निशाना साध रही हैं। अब इन्हीं सब चीज़ों के बीच में कांग्रेस में महाराष्ट्र के जो कांग्रेस अध्यक्ष हैं नाना पटोले, उन्होंने जो है प्रधानमंत्री मोदी को लेकर एक बहुत ही बड़ा स्टेटमेंट दिया है। लेकिन उससे पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि आप लोगों ने अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। आप सबको बता दूं कि जो नाना पटोले हैं महाराष्ट्र कांग्रेस के अध्यक्ष जो है नाना पटोले जो है एक भीड़ से बात कर रहे थे। काफ़ी ज़्यादा लोग वहां पर इकट्ठा थे और वहां पर काफ़ी ज़्यादा लोग जो मीडिया वाले हैं वो भी वहां पर मौजूद थे। लेकिन वहां पर जाने अनजाने में या जानबूझकर इनके द्वारा सीधा सीधा ये स्टेटमेंट दिया गया कि वो जो है मोदी को मार भी सकते हैं। सीधा सीधा इनके द्वारा बोला गया है, कांग्रेस महाराष्ट्र कांग्रेस के जो प्रदेश अध्यक्ष हैं उनके द्वारा ये स्टेटमेंट दिया गया है कि वो जो है मोदी को मार भी सकते हैं और साथ में उनके द्वारा ये भी बोला गया है कि वो मोदी को जो है गाली भी दे सकते हैं। उनके द्वारा ये स्टेटमेंट देने के बाद पूरी तरह से बवाल मचा हुआ है और लगातार सवाल उठाए जा रहे हैं कि आखिरकार वो जो है प्रधानमंत्री मोदी को लेकर इस तरह का स्टेटमेंट कैसे दे सकते हैं, जो कि खुद जो है कांग्रेस के एक प्रदेश अध्यक्ष हैं। इसको लेकर लगातार इनके ऊपर सवाल उठाए जा रहे हैं और इनसे जो है इस पर सफाई मांगी जा रही है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल उठता है कि आखिरकार जो प्रदेश अध्यक्ष हैं कांग्रेस के नाना पटोले, उन्होंने इस तरह का स्टेटमेंट दिया क्यों, वो भी ऑन कैमरा। वहां पर सारे लोग इकट्ठा थे, साथ थी और उस भीड़ के सामने इन्होंने इस तरह का स्टेटमेंट दिया है कि वो जो है मोदी को मार भी सकते हैं। बाय the way इस पर काफ़ी ज़्यादा बवाल मचा हुआ है। देखते हैं आने वाले टाइम पे इनके खिलाफ पे क्या कार्रवाई होती है, क्योंकि लगातार बीजेपी के कई बड़े नेताओं के द्वारा बोला जा रहा है कि इनके खिलाफ में जल्द से जल्द एक्शन लिया जाए। आपका क्या ओपिनियन है इस पर? आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।